आज के वीडियो में बताऊंगा CSIR के अंतर्गत आवेदन ऑनलाइन अप्लाई कैसे करें। यहां पर मैं फुल प्रोसेस बताने वाला हूं। Central glass ceramic research institute के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन करने का फुल प्रोसेस क्या है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा hosshare dot com. Hosshare dot com पर आप विजिट कीजिए, वहां पर जॉब से संबंधित बहुत सारे नोटिफिकेशन दिए जाते हैं। होस्ट शेयर वेबसाइट पर आने के बाद देखिए पहला लिंक है CSIR, इस लिंक पर क्लिक करना है। लिंक पर क्लिक करने के बाद न्यू टैब में एक पोस्ट ओपन हो गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं CSIR जो कि टोटल पोस्ट है सत्तर। यहाँ पर देखिए विज्ञापन संख्या दे रखा है। यहाँ पर देखिए कैंडिडेट एज मिल जाएगा अठारह से अट्ठाईस वर्ष। वहीं एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच सौ रुपये तथा एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी फीमेल कैंडिडेट्स के लिए फ्री है, आप फ्री में आवेदन कर सकती हैं। वहीं पेमेंट प्रोसेस की बात करें तो पाँच सौ रुपये पेमेंट भुगतान करने हैं, जो कि नेफ्ट आरटीजीएस से कर सकते हैं। यहाँ पर अकाउंट नंबर दिए हुए हैं, आईएफएससी कोड भी दिए हुए हैं और बैंक ब्रांच भी अवेलेबल है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद में इम्पोर्टेड डेट मिल जाएगा। Apply Online करने का लिंक है, नोटिफिकेशन है, ऑफिशियल वेबसाइट है। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट के सामने क्लिक here के बटन पर क्लिक करें। ऑफिशियल वेबसाइट पर आने के बाद में यहाँ पर होम पेज दिखाई दे रहा है CSIR का। यहाँ पर देखिए मेनू बार है, यहाँ पर करियर का ऑप्शन है, करियर के ऑप्शन पर क्लिक करें। अगले पेज पर आपके सामने बहुत सारे नोटिफिकेशन दिखाई देंगे, लेकिन आपको यहाँ पर क्लिक करना है। देखिए लिखा हुआ है click for requirement of technician and technical assistant, इस लिंक पर क्लिक करें। न्यू टैब में एक पेज ओपन होता है। यहाँ पर देखिए विज्ञापन संख्या, post code, date of online application, position सब दिए हुए हैं। जिस पोस्ट के सामने ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं उस पोस्ट के सामने एक लिंक मिल जाएगा। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए क्लिक here to details के ऑप्शन पर क्लिक करें। आपके सामने वैकेंसी डिटेल्स दिखाई देगा, जहां पर general information, how to apply, check eligibility and apply के ऑप्शन पर क्लिक करें। यहां पर देखिए पर्सनल इन्फॉर्मेशन टाइप करने होंगे। सबसे पहले फर्स्ट नेम टाइप करें, यहाँ पर middle name and last name type करें। यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करें, मेल फीमेल जो भी हैं सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर डिसेबिलिटी सेलेक्ट करें, अगर नहीं है तो नो डिसेबिलिटी सेलेक्ट करें। मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करें, मैरिड अनमैरिड जो भी हैं आप सेलेक्ट करें। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करें, यहाँ पर मैट्रिक के अनुसार डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर सकते हैं। Date of birth palace name यहाँ पर सेलेक्ट करना है। यहाँ पर वैलिड मोबाइल नंबर दर्ज कीजिए। अगला ऑप्शन है ईमेल आईडी का, यहाँ पर वैलिड ईमेल आईडी दर्ज कीजिए क्योंकि ओटीपी ईमेल आईडी पर प्राप्त होता है। यहाँ पर एम्प्लॉय डिटेल्स टाइप करना है, जैसे कि self employed, E ex serviceman, अगर एम्प्लॉय नहीं है तो अनएम्प्लॉयड ही सिलेक्ट करें। अगर आप एम्प्लॉय डिटेल्स सेलेक्ट करते हैं तो वर्क एक्सपीरियंस भी देने होंगे। यहाँ पर कैटेगरी सेलेक्ट करें, जैसे कि जनरल, ओबीसी जो भी हैं सेलेक्ट करें। मैं यहाँ पर ओबीसी सेलेक्ट कर रहा हूँ। अपलोड फोटोग्राफ, यहाँ पर पासपोर्ट साइज फ़ोटो अपलोड करें। अगला ऑप्शन है रिलीजन का, हिंदू मुस्लिम जो भी हैं सेलेक्ट करें। अगर आप इंडिया में जन्मे हैं तो यहाँ पर यस या नो में जवाब दें, यहाँ पर यस सेलेक्ट करता हूँ। अपलोड सिग्नेचर, यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड करता हूँ।
वेरीफाई ऑप्शन पर क्लिक करें, ओके बटन पर यहाँ से क्लिक करें। आपके ईमेल आईडी पर एक ओटीपी प्राप्त होगा। इंटर ओटीपी बॉक्स में ओटीपी दर्ज करें। हो सकता है ओटीपी पाँच मिनट देर से प्राप्त हो आपके ईमेल पर, तो आपको पाँच मिनट वेट कर लेना है, उसके बाद दर्ज कर देना है ओटीपी। ओटीपी दर्ज करने के बाद वैलिडेट ऑप्शन पर क्लिक करें। यहाँ पर देखिए पोस्ट नेम आ गया है टेक्नीशियन। स्क्रॉल करें। अगले ऑप्शन में आपको proof of date of birth यानी कि मैट्रिक का सर्टिफिकेट अपलोड करने होंगे। चूज फाइल पर क्लिक करके यहाँ पर मैं प्रूफ ऑफ कास्ट, यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना है, पीडीएफ फाइल में अपलोड करें। कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, यहाँ पर गार्जियन नेम या स्पाउज नेम, फर्स्ट नेम यहाँ पर टाइप करना है। गार्जियन नेम, स्पाउज नेम का लास्ट नेम टाइप करें। यहाँ पर रिलेशन टाइप करें। मोबाइल नंबर टाइप करें फादर्स का। परमानेंट एड्रेस, यहाँ पर परमानेंट एड्रेस यानी कि अस्थायी पता दर्ज करने हैं। उसके बाद कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस भी दर्ज करने हैं। अगर आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है तो सेम एज परमानेंट एड्रेस पर टिक करें। यहाँ पर आपका एड्रेस आ जाएगा। अगर नहीं है तो मैनुअल टाइप कर सकते हैं। स्क्रॉल करने पर यहाँ पर कम्युनिकेशन लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, जैसे कि हिंदी, स्पीक, रीड, राइट अगर आप हैं तो यस सेलेक्ट करें, नहीं है तो नो सेलेक्ट करें। अगला लैंग्वेज के लिए प्लस आइकन पर क्लिक करें। यहाँ पर मैं ई एन जी टाइप करता हूँ, इंग्लिश यस कर देता हूँ। अगर आप इसमें से स्पीक या रीड नहीं जानते हैं तो नो कर सकते हैं। मैं यहाँ पर यस करने वाला हूँ। क्वालिफिकेशन डिटेल्स हैं जैसे कि टेन का, इलेवन का और ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, आप जो भी क्वालिफिकेशन आपके पास है तो आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। जैसे कि टेंथ का क्वालिफिकेशन टाइप करना है तो यहाँ पर मैं टेंथ टाइप करता हूँ। यहाँ पर वर्ष टाइप करता हूँ उत्तीर्ण होने का। अगले बॉक्स में बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम टाइप करें। यहाँ पर मार्क्स टाइप करें, कितने परसेंट आपको मार्क्स प्राप्त हुए हैं। स्पेशलाइजेशन टाइप करना है। यहाँ पर सब्जेक्ट टाइप करना है। मैट्रिक में ऑल सब्जेक्ट होते हैं तो मैं ऑल सब्जेक्ट यहाँ पर दर्ज कर देता हूँ। एग्जाम्पल के लिए मैं डेमो फॉर्म भर रहा हूँ। आपका डिटेल्स जो भी है वही भरें। यहाँ पर ट्वेल्व का डिटेल टाइप करें। यहाँ पर मैं आईएससी टाइप करता हूँ, आप आर्ट्स भी टाइप कर सकते हैं। यहाँ पर पासिंग ईयर टाइप करता हूँ, उत्तीर्ण होने का वर्ष। यहाँ पर बोर्ड यूनिवर्सिटी का नाम दर्ज करता हूँ जिस वर्ष हमने पास किया था। यहाँ पर मार्क्स टाइप करें। यहाँ पर स्पेशलाइजेशन सेलेक्ट करें। यहाँ पर ऑल सब्जेक्ट टाइप करें। अगर आप ग्रेजुएशन किए हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन किए हैं तो यहाँ पर डिटेल्स ऐड कर सकते हैं। अगला है एडिशनल क्वालिफिकेशन, जैसे कि आईटीआई, डिप्लोमा, डिग्री, आप जो भी किए हैं यहाँ पर दर्ज करें। यहाँ पर मैं ऑटोकैड दर्ज करता हूँ क्योंकि यह डेमो फॉर्म है। आपके पास जो भी क्वालिफिकेशन है वही दर्ज करें। यहाँ पर उत्तीर्ण का वर्ष सेलेक्ट करें। यहाँ पर बोर्ड यूनिवर्सिटी का नाम दर्ज करें। यहाँ पर स्पेशलाइजेशन टाइप करें, सब्जेक्ट टाइप करें। यहाँ पर मैं ऑटोकैड टाइप करता हूँ, आप फीटर, इलेक्ट्रीशियन जो भी हैं टाइप कर सकते हैं। अगला है एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स, अगर आप एम्प्लॉय हैं तो टाइप करें, वरना इसे खाली ही छोड़ दें। अचीवमेंट अवार्ड यहाँ पर दर्ज करें।
अगर यानी एम्प्लॉय हैं CSIR का तो यस या नो में जवाब दें। अगला ऑप्शन है एप्लीकेशन फ़ी डिटेल्स। यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन फ़ीस के लिए पाँच सौ रुपये आपको देने होंगे। यहाँ पर देखिए branch code, account number, IFSC code दिया हुआ है। नेफ्ट या आरटीजीएस से पेमेंट करने के बाद यूटीआर नंबर इस बॉक्स में दर्ज करें। यहाँ पर पेमेंट करने का डेट दर्ज करना है। उसके बाद डिक्लेरेशन यानी कि I agree को कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। आगे बढ़ने के लिए सबमिट बटन पर क्लिक करें। तो चलिए मैं सबमिट बटन पर क्लिक कर देता हूँ। अगला पेज में एप्लीकेशन नंबर दिए हुए हैं, आपको थैंक यू कहा जा रहा है। यहाँ पर देखिए 50 परसेंट डॉक्यूमेंट अपलोड हैं, 50 परसेंट अपलोड करने बाकी हैं। मैं बारी बारी से क्वालिफिकेशन, टेंथ का मार्कशीट, टेंथ का सर्टिफिकेट, आईएससी का मार्कशीट, आईएससी का सर्टिफिकेट, ऑटोकैड यानी कि आईटीआई डिप्लोमा जो भी है उसका मार्कशीट और सर्टिफिकेट अपलोड करने हैं। बारी बारी से अपलोड कर लेते हैं। अपलोड फाइल पर क्लिक करके मैट्रिक का मार्कशीट अपलोड कर देता हूँ। अपलोड करते हैं तो यहाँ पर देखिए ग्रीन हो जाता है और आपको मैसेज प्राप्त होता है अपडेशन सक्सेसफुल का। जिस तरह से आप अपलोड करेंगे डॉक्यूमेंट्स, आपका परसेंटेज आगे की ओर बढ़ते जाएगा। यहाँ पर देखिए 100 परसेंट अपलोड हो गया है अपडेशन सक्सेसफुल। थोड़ा सा स्क्रॉल करें और रिव्यू एप्लीकेशन के ऑप्शन पर क्लिक करें। यहाँ पर देखिए पर्सनल इन्फॉर्मेशन फॉर वेरिफिकेशन के लिए दर्ज करने हैं, जैसे कि डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करें। यहाँ पर वैलिड ईमेल आईडी दर्ज करें, जो एप्लीकेशन में आप पहले टाइप किए हैं वही ईमेल आईडी यहाँ पर दर्ज करने होंगे। यहाँ पर आप मोबाइल नंबर दर्ज करें, जो मोबाइल नंबर आप एप्लीकेशन में दर्ज किए हैं। आगे बढ़ने के लिए वेरीफाई ऑप्शन पर क्लिक करें। आपके ईमेल आईडी पर फिर से एक नोटिफिकेशन प्राप्त हुआ होगा, जैसे कि ओटीपी। ओटीपी इस बॉक्स में दर्ज करके वैलिडेट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। याद रखिए अगर आपको ओटीपी प्राप्त नहीं होता है तो फाइव मिनट्स आपको वेट करने होंगे। तो चलिए मैं ओटीपी दर्ज करके वैलिडेट करता हूँ। यहाँ पर देखिए गेट एप्लीकेशन स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन ओपन हो जाता है। इस एप्लीकेशन को प्रिंट करने के बाद यहाँ पर डेट, पैलेस और सिग्नेचर एप्लीकेंट का कर देना है और आपको एड्रेस पर भेज देना है। मैं आपको बता रहा हूँ किस एड्रेस पर आपको भेजना है। यहाँ पर नोटिफिकेशन में जाकर क्लिक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने नोटिफिकेशन ओपन हो जाता है। ये वाला एड्रेस को आपको टाइप कर लेना है लिफाफे पर और भेज देना है इस एड्रेस पर। इसी तरह से वीडियो प्राप्त करने के लिए, देखने के लिए आप website Hindi चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें वीडियो को। और आप जॉब से संबंधित नोटिफिकेशन प्राप्त करना चाहते हैं तो hosshare डॉट कॉम पर विजिट कीजिए। होस शेयर डॉट कॉम पर तरह तरह के जॉब नोटिफिकेशन शेयर किए जाते हैं जो कि लेटेस्ट होते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और website Hindi चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।